एक बार एक अन्डी औरत अपने बेटे और बहु के साथ रहती थी वो लोग बहुत गरीब थे एक दिन उसके दर्वाजे पर एक फकीर आकर खाना मांगने लगा गर पर कुछ नहीं था इसलिए औरत ने अपने इससे की दो रोटी उसे दे दिया औरत को अंदाद एक फकीर बोला बताओ तुम्हें क्या चाहिए मैं तुम्हारी एक इच्छा पूरी करूंगा औरत ने कहा उसे कुछ नहीं चाहिए लेकिन फकीर के बार बार बोले बर वो अपने बेटे के पास गई बेटा बोला मा अपने बहुत सारा धन मांग लो फिर वो अपने बहुत से पोचने गई वो बोली मा जी अपने लिए एक पोता मांग लीजिये ये सब सुन औरत कश्मकश में पड़ गई इतने में उसे ध्यान आया अगर वो अपनी आखों की रोशनी वापस मांग ले तो फिर औरत फकीर के पास वापस जा कर बोली मैं अपने पोते को सोने की कटोरी में दूद पीते हुए देखना चाहती हूँ फकीर मुस्कुराते हुए बोला तुमने सब का ध्यान रखते हुए एक ही इच्छा में सब कुछ मांग लिया जाओ तुमें सब कुछ मिल जाएगा